हेलो प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है GURUKUL PARISAR यूट्यूब चैनल पे। तो ये आज की जो हमारी क्लास है ये सेकंड लेक्चर होगा हमारा। सो चैप्टर नंबर एट हम पढ़ रहे थे EXCRETORY SYSTEM को, तो ये हमारा सेकंड लेक्चर है। सो लास्ट क्लास के अंदर हमने स्टडी किया था एक्सक्रीशन को, सब्सटेंसेस को, क्या क्या सब्सटेंस हमारी बॉडी से एलिमिनेट करने ज़रूरी होते हैं। फिर हमने किडनीज को स्टडी किया था एंड लास्ट हमने स्टडी किया था जो हमारी स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है kidney की, यानी कि Nephrons को। सो, आज की क्लास में हमें क्या करना है, Nephrons के ही स्ट्रक्चर को स्टडी करना है। सो, हमारा आज का जो टॉपिक है, सबसे फर्स्ट जो टॉपिक है वो हमारा है स्ट्रक्चर ऑफ kidney tubule या स्ट्रक्चर ऑफ Nephrons की हम बात करते हैं। तो बेसिकली जो हमारे Nephrons हैं, सबसे पहला जो पार्ट होता है यहाँ पे उनके स्ट्रक्चर के अंदर वो होता है हमारा Bowman's capsule. अब ये Bowman's capsule क्या है, तो यहीं पे आप देख सकते हैं राइट साइड में हमारे पास एक फिगर गिवन है 8.3। तो इस फिगर के अंदर ये आप जो देख सकते हैं ना, ये हमारे क्या है, ये हमारा एक नेफ्रॉन का स्ट्रक्चर है। अब इस स्ट्रक्चर में Bowman's capsule कहाँ पे है, तो इसको मैं यहाँ पे भी मार्क कर रहा हूँ ब्लू कलर से। तो ये जो स्ट्रक्चर है ना हमारा, ये जो मैं अभी ब्लू कलर से मार्क कर रहा हूँ, येलो कलर का जो स्ट्रक्चर है, इसी को हम बोलते हैं Bowman's capsule. तो आप देख सकते हैं कि ये एक कप की तरह का स्ट्रक्चर होता है। सो, ये क्या होता है, एक thin walled single cell thick epithelium से बना हुआ ये स्ट्रक्चर होता है। एपिथेलियम हमारा टिश्यू होता है, एक हमारी बॉडी का टिश्यू होता है, कप की तरह का स्ट्रक्चर होता है। और ये अंदर से क्या होता है, एक होलो बॉल की तरह होता है जो प्रेस्ड होता है एक साइड से अंदर की तरफ, डीप की तरफ, यानी कि ये अंदर से खोखला होता है। तो जो इसका ये इंटरनल स्पेस है ना, होलो स्पेस है, ये कंटिन्यू करता है किसमें, एक ट्यूब के अंदर। और जो आउटर कैविटी है वो बाहर की तरफ लोज होती है कप की तरह। और इसी के अंदर क्या होता है, एक नोट लाइक स्ट्रक्चर होता है, एक मास होता है ब्लड कैपिलरीज का, जिसको हम बोलते हैं Glomerulus. यानी कि नोट का मतलब एक गुच्छे टाइप होता है। तो जैसा आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो ये जो आप देख रहे हैं ये रेड कलर का, तो ये जो रेड कलर का ही है इसी को हम बोलते हैं यहाँ पे Glomerulus. तो ये नोट होता है हमारा ब्लड वेसल्स का। तो इसमें हमारी क्या आती है यहाँ पे, बेसिकली एफरेंट आर्ट्रियोल आती है हमारी रेनल आर्टरी से, और फिर ये किस में चली जा कन्वर्ट होके बाहर निकलती है, इससे इफरेंट आर्ट्रियोल में कन्वर्ट होके बाहर निकलती है। तो ये एक साइड से हमारी वाइड होती है, एफरेंट आर्ट्रियोल वाइड होती है स्ट्रक्चर में, और जब ये इससे बाहर निकलती है Bowman's capsule से इफरेंट आर्ट्रियोल की फॉर्म में, तो ये फिर नैरो हो जाती है, पतली हो जाती है।
अब जो Bowman's capsule है और जो Glomerulus है, इनको एक साथ एक साथ हम क्या बोलते हैं? Malpighian capsule या सिंपली रेनल कैप्सूल बोलते हैं। यानी कि ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ना हमारा, इस पूरे स्ट्रक्चर को हम एक साथ क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं Malpighian capsule या मैल्फिगन बॉडी भी हम बोल सकते हैं या रेनल कैप्सूल भी हम बोल सकते हैं। यानी कि एक साथ हम इनको बोलते हैं। नाउ अभी हमने पढ़ा कि ये जो कप है ये आगे अंदर से किसमें एक्सटेंड कर जाता है? ट्यूब में एक्सटेंड कर जाता है। तो जो ये ट्यूब है हमारी, जिसका फर्स्ट पोर्शन होता है ट्यूब का, उस फर्स्ट पोर्शन को हम बोलते हैं प्रॉक्सिमल या फिर फर्स्ट कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, और सिंपली हम बोल सकते हैं पीसीटी। तो ये सबसे पहला स्टार्टिंग कॉन्वोल्यूटेड रीजन होता है हमारी ट्यूब का। और प्रॉक्सिमल यहाँ पे वर्ड हमने क्यों यूज़ किया? क्योंकि प्रॉक्सिमल का मीनिंग होता है nearer, nearer to the Bowman's capsule. तो ये Bowman's capsule के सबसे क्लोज होती है। अब जो Bowman's capsule है और जो ये Proximal Convoluted Tubule है, ये दोनों पार्ट kidney के कौन से रीजन में लाई करते हैं? जो cortex रीजन है। और इसी वजह से ये उस रीजन को कैसी अपीयरेंस देते हैं? एक डॉटेड लाइक अपीयरेंस देते हैं। अगर हम kidney का क्या देखते हैं ना, सेक्शनल व्यू देखते हैं। तो जैसा मैंने लास्ट क्लास में आपको शो किया था, अगेन मैं यहाँ पे आपको शो कर देता हूँ। तो ये जो हमारा रीजन है, ये जो हमारा रीजन है जिसको मैं अभी ऑरेंज कलर से हाईलाइट कर रहा हूँ, तो ये cortex रीजन है। तो ये रीजन किस वजह से इसको डॉटेड लाइक अपीयरेंस मिल रही है? Because यहाँ पे कौन लाई करता है? Bowman's capsule और पीसीटी लाई करते हैं। इसी वजह से इसको यहाँ पे कैसी अपीयरेंस मिल गई है? डॉटेड अपीयरेंस मिल गई है। नाउ अब जो नेक्स्ट पार्ट आता है इस ट्यूब का, वो होता है middle part. Middle U shape का पार्ट होता है जिसको हम बोलते हैं Loop of Henle. तो जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं अभी मार्क कर रहा हूँ, तो ये जो पार्ट है हमारा, इस पार्ट को हम बोलते हैं Loop of Henle. So I hope आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया है। तो ये पार्ट जो है हमारा, ये है Loop of Henle. Now अब ये कैसे शेप होती है इसकी? इसकी शेप होती है एक हेयर पिन की तरह की, लेकिन ये यहाँ पे कॉन्वोल्यूटेड नहीं होता है। और ये रन कहाँ पे करता है? ये रन करता है medulla रीजन में, to turn back and to re enter the cortex, यानी कि cortex से बाहर आएगा, कहाँ पे? Medulla रीजन में आएगा, और फिर वापस किसमें चला जाएगा? वापस से cortex रीजन में चला जाएगा, और फिर किसमें कन्वर्ट हो जाता है, किसमें कंटिन्यू करता है? Next convoluted region of tubule. तो ये होता है हमारा Nephron का मिडल पार्ट।
अब नेक्स्ट थर्ड पार्ट आता है इसमें Distal Convoluted Tubule, या इसको हम डीसीटी भी बोलते हैं। अब ये पार्ट वापस किसके अंदर आ जाएगा, ये cortex के अंदर आ जाएगा और ये एंड पार्ट होता है हमारे kidney tubule का। अब जो डिस्टल यहाँ पे हमने वर्ड यूज किया ना, डिस्टल का मतलब होता है फार्दर, क्योंकि ये Bowman's capsule से सबसे ज़्यादा क्या होता है, दूर होता है। और ये जाके किस में ओपन हो जाता है, एक Collecting Duct में ओपन हो जाता है। तो जैसा आप यहाँ पे देख सकते हैं, तो ये जो मैंने अभी रेड कलर से मार्क किया, तो ये हमारी Collecting Duct होती है। तो ये जाके उसमें क्या हो जाता है, ओपन हो जाता है। और जो भी इसके अंदर अब यहाँ पे वेस्ट इकट्ठा होता है वो सारा वेस्ट जाके कहाँ पे रिलीज कर देता है, इस Collecting Duct में रिलीज कर देता है। बेसिकली अब हम उसको यूरिन बोलेंगे, वेस्ट नहीं बोलेंगे, क्योंकि वो यूरिन में कन्वर्ट हो चुका है। तो जो Collecting Duct है ना, वो रिसीव करती है कंटेंट्स को, यानी कि जो वेस्ट है किससे, बहुत सारे kidney tubule से, और पोर करती है उसको किसकी फॉर्म में, यूरिन की फॉर्म में, in the pelvis of the kidney, kidney का जो पेल्विस रीजन है। तो मैं वापस आपको यहाँ पे शो कर रहा हूँ, तो ये हमारा पेल्विस रीजन था। तो यहाँ पे लाके वो उसको क्या कर देती है, पोर कर देते हैं जो Collecting Duct है, और फिर ये यूरिन की फॉर्म में कहाँ पे चला जाता है, यूरिएटर्स में चला जाता है, और फिर यूरिएटर इसको कहाँ पे लेके जाते हैं, यूरिनरी ब्लेडर तक लेके जाते हैं। सो I hope आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया है स्ट्रक्चर Nephrons का। सो चलिए अब आगे हम मूव करते हैं। अब यहाँ पे कुछ डाटा में गिवन है, तो जैसे कि हमें सबसे फर्स्ट यहाँ पे कुछ पॉइंट्स गिवन है। तो बेसिकली जो टोटल नंबर होते हैं ना Nephrons के हमारी kidney के अंदर, तो वो अराउंड होते हैं टू मिलियन के अराउंड होते हैं, यानी कि दोनों kidney के अंदर तो टू मिलियन के अराउंड हमारे क्या होते हैं, Nephrons हो सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने स्मॉलर होंगे साइज में, और साथ ही साथ कितने ज़्यादा कोइल्ड फॉर्म में होते हैं, कंडेंस फॉर्म में होते हैं, जिससे कि टू मिलियन Nephrons हमारे kidney के अंदर ईजिली फिट हो सकें। और हर एक की जो लेंथ होती है ना, वो फोर से फाइव सेंटीमीटर होती है। तो अब आप यहाँ से एक कंपैरिजन कर सकते हैं, इमेजिन कर सकते हैं कि एक नेफ्रॉन की अगर लेंथ आप फाइव सेंटीमीटर लेते हो और आपके पास टू मिलियन यानी कि ट्वेंटी लाख Nephrons हैं, तो अगर आप उनको वन बाय वन अरेंज कर दोगे तो कितनी ज़्यादा आपकी लेंथ हो जाएगी। लेकिन फिर भी एक बीन शेप के स्ट्रक्चर के अंदर, एक छोटे से स्ट्रक्चर के अंदर इतने सारे प्रेजेंट होते हैं। तो जैसे यहाँ पे बोला गया है कि अगर आप इनको अरेंज करोगे ना, तो जो टोटल लेंथ आएगी इन tubules की वो सिक्सटी किलोमीटर्स के अराउंड आ जाएगी। तो यहाँ से आप इमेजिन कर सकते हैं कि जो लेंथ है ना इसकी, जो Nephrons की लेंथ है वो एक ह्यूज सरफेस प्रोवाइड करती है। किसके लिए, Reabsorption के लिए। किसका, यूजेबल सब्सटेंसेस का, स्पेशली वाटर हो गया, जो कंटेंट मूव करता है किसके थ्रू, इस नेफ्रॉन के थ्रू। तो अब ऐसा नहीं है कि नेफ्रॉन में जो भी चीज़ें आएंगी वो सारी वेस्ट ही बन के जाएंगी, कुछ चीज़ें वहाँ पे यूजेबल होती है, जैसे कि वाटर हो गया हमारा, अमीनो एसिड्स हो गए, ग्लूकोज हो गए, तो उन सभी को वापस रीएब्जॉर्ब कर लिया जाता है। अब जो ब्लड फ्लो करता है ना हमारी kidney से पर मिनट, एक मिनट में हमारी kidney से लगभग एक लीटर ब्लड क्या कर देता है, वो फ्लो कर देता है या सर्कुलेट कर सकता है। और जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट होता है, यानी कि जो kidney फिल्ट्रेट करती है, तो वो 24 आवर्स में कितना होता है, अराउंड 160 लीटर्स होता है। यानी कि 160 लीटर ब्लड को क्या करते हैं हमारे Nephrons फिल्टर कर सकते हैं। अब आप देखिए 160 लीटर्स फिल्टर करके बन रहा है हमारे पास, लेकिन एक दिन में हम कितना यूरिनेट कर सकते हैं, बेसिकली 1.2 लीटर कर सकते हैं। यानी कि बाकी का बचा 158.8 लीटर्स वो वापस क्या हो जाता है, रीएब्जॉर्ब हो जाता है। सो I hope आप सभी को ये डाटा अच्छे से क्लियर हो गया है। सो बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है, क्वेश्चंस आ सकते हैं यहाँ से। अब हम बात करते हैं ब्लड सप्लाई की, क्योंकि देखिए जो भी वेस्ट है वो सारा ब्लड के अंदर होगा, तो कैसे ब्लड की सप्लाई होगी किडनीज तक। तो ब्लड सप्लाई की हम बात करते हैं to the kidney tubules nephrons तक। तो क्या होता है, एक पेयर होती है रेनल आर्टरीज की, जो ब्रांच ऑफ होती है कहाँ से, डोर्सल एरोटा से, और एंटर करती है किसमें, रेस्पेक्टिव kidney से। और हर एक रेनल आर्टरी की जो ब्रांच है वो रीब्रांच हो जाती है बहुत सारे टाइम्स, और जिससे क्या बनती है, जिससे बनती है आर्ट्रियोल्स। और ये ही आर्ट्रियोल्स कहाँ पे एंटर करती है, Bowman's capsule में एंटर करती है, किस नेम से, एफ्रेंट आर्ट्रियोल, यानी कि टू ब्रिंग टू, यानी कि ये लेके आ रही है कंटेंट को किसके अंदर, Bowman's capsule के अंदर। और फिर ये एफरेंट आर्ट्रियोल जैसे ही एंटर करती है तो, अ, Bowman's capsule के अंदर, तो ये क्या हो जाती है, ये ब्रेक हो जाती है बहुत सारी कैपिलरीज में, और ये क्या बनाती है, एक नोट लाइक मास, एक स्ट्रक्चर, एक गुच्छा बनाती है जिसको हम बोलते हैं Glomerulus. और ये क्लोजली फिटेड होती है किसके अंदर, Bowman's capsule के अंदर, जैसा हमने लास्ट क्लास में स्टडी किया था। एंड ये फिर वापस जब ये Bowman's capsule से बाहर निकलती है तो ये जो कैपिलरीज है वापस से रीयूनाइट हो जाती हैं, वापस से एक दूसरे के साथ में जुड़ जाती हैं, और किसको बनाती हैं, ये बनाती हैं यहाँ पे इफ्रेंट आर्ट्रियोल। अब इफ्रेंट का मतलब होता है टू कैरी अवे, यानी कि अब जो ब्लड है उसको ये कहाँ पे लेके जाएंगे, ये वापस बॉडी ऑर्गन्स तक लेके जाएंगे।
तो जो इफरेंट आर्ट्रियोल होती है वो इमर्ज करती है Bowman's capsule से और कुछ डिस्टेंस रन करने के बाद वो वापस ब्रेक हो जाती है किसमें, एक सेकेंडरी कैपिलरी नेटवर्क से, नेटवर्क में, जिसको हम वैसा रेक्टा भी बोलते हैं। और यही क्या करती है, यही सराउंड करती है renal tubule को और रिजॉइन होके क्या बना लेती है, एक वेन बना लेती है। तो वेन हमारी ब्लड कैप, ब्लड, अ, वेसल्स होती है हमारी। तो तीन तरह की ब्लड वेसल्स होती है हमारी, आर्टरीज, वेन्स और ब्लड कैपिलरीज। अब ये वापस री, अ, यूनाइट होती है अगेन एंड अगेन और फिर क्या करती हैं, अदर वेन्स बनाती हैं kidney की और अल्टीमेटली फाइनल ये किस में जाके कन्वर्ट हो जाती है, ये एक रेनल वेन में फॉर्म हो जाती है। और फिर ये इसी फॉर्म में क्या करती है, kidney के मीडियन सरफेस को वहाँ से लीव कर जाती हैं और सारा ब्लड जाके किस में पोर कर देती हैं, जो पोस्टीरियर वेना कैवा होती है हमारी। तो इस तरह से क्या होती है, ब्लड की सप्लाई होती है किसके अंदर, किडनीज के अंदर, या हम बोल सकते हैं Nephrons के अंदर। अब नेक्स्ट यहाँ पे एक और हमें डाटा दिया हुआ है कि 350 times a day through kidneys. इसका मतलब क्या हुआ कि जो हमारी बॉडी में ब्लड प्रेजेंट है वो kidney के थ्रू एक दिन में 350 से 400 टाइम्स कैस, किस रेट पे 1 टू 2 लीटर्स पर मिनट क्या करता है, सर्कुलेट करता है। यानी कि जो हमारा ब्लड है, जितना भी बॉडी में हमारा ब्लड है वो 350 टाइम्स kidney के थ्रू क्या होता है, वो पास करता है या फिर सर्कुलेट करता है। सो I hope आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया है किस तरह से ब्लड सप्लाई होती है kidney के अंदर। सो मेन चीज़ यहाँ पे क्या है, आपको पता होना चाहिए कि कौन सी ब्लड वेसल एंटर कर रही है kidney में या नेफ्रॉन में, किस पार्ट में, और फिर वो किसमें ओरिजिनेट कर रही है या रीजॉइन होके क्या बना रही है, या उससे जब वो बाहर आ रही है तो वो किस फॉर्म में आ रही है। तो ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। Now next हमारे पास यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस आते हैं। तो क्वेश्चंस हमें यहाँ पे गिवन है, progressive check, name the following. तो हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन आता है सबसे फर्स्ट, हमें बोला है यहाँ पे कि the tube arising from the notch of the kidney on the median side and connecting behind the urinary bladder. तो कौन सी ट्यूब होगी, तो हमें उसका नाम बताना है। तो बेसिकली ये ट्यूब्स होती है हमारी यूरिएटर, इनको हम बोलते हैं यूरिएटर। नेक्स्ट आते हैं हमारी the tube that passes the urine to the outside of the body. तो कौन सी ट्यूब होती है जो बॉडी से बाहर यूरिन को पास करती है, तो वो होते हैं हमारी यूरिथ्रा। नेक्स्ट आता है जो इनर लाइटर कलर्ड रीजन होता है kidney का, उसको क्या बोलते हैं हम, तो उसको हम बोलते हैं medulla. तो उस रीजन को हम बोलते हैं medulla. Next knot like mass जो होता है ब्लड कैपिलरी का Bowman's capsule के अंदर, उसको क्या बोलते हैं, सो जस्ट अभी हमने उसको पढ़ा तो उसको हम बोलते हैं Glomerulus.
Now next, so next हमारी आती है the structural and functional unit of kidney. तो kidney की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या होती हैं? तो ये होते हैं हमारे Nephrons. Nephrons आप बोल सकते हैं, uriniferous tubules आप बोल सकते हैं, कुछ भी आप यहाँ पे बोल सकते हैं। नेक्स्ट आता है ब्लड वेसल्स जो Malpighian capsule में एंटर करती है। तो कौन सी ब्लड वेसल्स होती है? तो जस्ट अभी हमने उनको पढ़ा है, तो उनको बोलते हैं हम एफरेंट आर्ट्रियोल। और जो हमारी वहाँ से क्या करती हैं, बाहर निकलती हैं बोमेन्स, अ, उससे Malpighian capsule से, तो उनको हम बोलते हैं इफरेंट आर्ट्रियोल। तो एफरेंट वहाँ पे एंटर करती है और इफरेंट की फॉर्म में वो क्या करती है, वहाँ से बाहर निकलती है। सो आई होप आपको ये सिक्स पार्ट्स अच्छे से क्लियर हो गए हैं। नाउ चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे गिवन है, given is a jumbled list of the parts of a certain body structure. तो एक हमारी बॉडी के कोई स्ट्रक्चर है, उसके पार्ट्स हमें गिवन है, तो कौन-कौन से हैं? Loop of Henle, Bowman's capsule, distal convoluted tubule, glomerulus and proximal convoluted tubule. तो सीधी सी बात है, ये सभी पार्ट किसके हैं हमारे? ये सभी पार्ट हैं हमारे नेफ्रॉन के। तो अब हमें इनको क्या करना है, अब हमें यहाँ पे बताना है कि ये जो स्ट्रक्चर हैं ये किसके पार्ट हैं, और फिर हमें इनको क्या करना है, एक लॉजिकल सीक्वेंस में, एक प्रॉपर सीक्वेंस में हमें इनको क्या करना है, अरेंज करना है स्टार्टिंग पॉइंट से, कहाँ से स्टार्ट होते हैं और फिर कहाँ पे जाके एंड होते हैं। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर क्या हो गया हमारा, ये सभी पार्ट हमारे किसके हैं, ये सभी पार्ट हमारे नेफ्रॉन के हैं। तो फर्स्ट पार्ट का हमारा स्ट्रक्चर क्या हो गया हमारा, नेफ्रॉन हो गया। और नेफ्रॉन किसके अंदर होते हैं, ये होते हैं हमारे kidney के अंदर। Kidney की स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होती है। अब बात करते हैं हम इनके अरेंजमेंट में। तो सबसे पहला पार्ट क्या होगा यहाँ पे अगर हम देखें तो सबसे पहला ब्लड कहाँ पे जाता है हमारा, ये जाता है Glomerulus में। तो सबसे पहला हमारा स्ट्रक्चर हो गया यहाँ पे क्या, Glomerulus. देन Glomerulus के बाद आएगा हमारा Bowman's capsule, सेकंड पे आएगा Bowman's capsule, थर्ड पे आएगा हमारा Proximal Convoluted Tubule PCT, then आएगा हमारा Loop of Henle, and then last हमारा पार्ट आ जाएगा डीसीटी, Distal Convoluted Tubule.
सो आई होप आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गए हैं ये क्वेश्चंस। सो नाउ चलिए अब हम मूव करते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, तो जो आता है हमारा फंक्शन ऑफ kidney. अब kidney का फंक्शन क्या होता है बेसिकली, तो हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा है कि जो kidney है, kidney का फंक्शन क्या होता है, वो होता है यूरिन को या वेस्ट को बाहर निकालना। किसकी फॉर्म में? यूरिन की फॉर्म में। तो यानी कि हम सीधा सा बोल सकते हैं कि इसका वर्क क्या होता है, फॉर्मेशन ऑफ यूरिन, यूरिन को बनाने का इसका वर्क होता है। तो बेसिकली जो यूरिन फॉर्मेशन का प्रोसेस होता है ना, वो बेसिकली दो मेजर स्टेप्स में होता है। मे बी कुछ बुक्स के अंदर थ्री स्टेप्स भी दिए हुए हैं, कुछ बुक्स के अंदर टू स्टेप्स दिए हुए हैं। तो जैसे यहाँ पे जो हमने बुक ली है उसके अंदर ये दो स्टेप्स में गिवन है। तो चलिए हम दो स्टेप्स में यहाँ पे इसको पढ़ते हैं। तो सबसे पहला स्टेप होता है हमारा Ultrafiltration और सेकंड स्टेप होता है हमारा Reabsorption. तो सबसे फर्स्ट हम बात करते हैं Ultrafiltration की। Ultrafiltration में क्या होता है, तो बेसिकली क्या होता है, ब्लड सबसे पहले फ्लो करता है Glomerulus के अंदर और बहुत ही ज़्यादा ग्रेट प्रेशर से, और इतना ज़्यादा प्रेशर होता है इन कैपिलरीज में कि जो ब्लड है ये क्या हो जाता है, यहाँ पे बाहर निकल जाता है। यानी कि जो रीज़न है यहाँ पे इस ग्रेटर प्रेशर का वो ये है कि जो इफ्रेंट है वो आउटगोइंग है और आर्ट्रियोल जो है वो हमारी नैरोअर है किससे, देन दी एफरेंट जो इनकमिंग वाली है हमारी। अभी हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था यहाँ पे, तो मैं वापस आपको स्ट्रक्चर शो कर देता हूँ। तो जो ये इफ्रेंट आर्ट्रियोल है हमारी, तो आप देख सकते हैं ये जो इफ्रेंट, एफरेंट आर्ट्रियोल है ये वाइडर होती है और जैसे जैसे ये आगे क्या होती जाती है, इफ्रेंट में कन्वर्ट होती है, तो ये बहुत ज़्यादा क्या हो जाती है, नैरो हो जाती है, पतली हो जाती है। इसी वजह से यहाँ पे क्या होता है, प्रेशर बढ़ जाता है। तो बहुत ज़्यादा हाई प्रेशर होता है यहाँ पे और इसी को हम हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर भी बोल देते हैं। क्यों? क्योंकि ये प्रेशर किस वजह से है, लिक्विड की वजह से है। और लिक्विड ये क्या होता है, हमारा पार्ट है, हमारे ब्लड का पार्ट है। तो ये फिल्टर आउट हो जाता है कहाँ से, Glomerulus से, किसके अंदर, renal tubule के अंदर। और इसी फिल्ट्रेशन की प्रोसेस को बहुत ही हाई अंडर प्रेशर या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी फोर्स की वजह से, इसीलिए हम इसको बोल देते हैं Ultrafiltration. और जब ये Ultrafiltration होता है तो ब्लड का जो लिक्विड पार्ट होता है ना हमारा, ऑलमोस्ट यानी कि plasma along with most of its organic और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस, जैसे यूरिया, ग्लूकोज, अमीनो एसिड या कोई हार्मोन प्रेजेंट है, सोल्ट प्रेजेंट है या कोई ड्रग प्रेजेंट है, वो सभी कहाँ पे आ जाती हैं, वो फिल्टर होके कहाँ पे आ जाती है, वो renal tubule के अंदर आ जाती हैं।
सो ये सभी क्या आ जाती हैं, comes out of the glomerulus और फिर पास कर जाती हैं एक फनल शेप की कैविटी में, किसकी, Bowman's capsule की। अब जो ये फ्लूइड है, ये फ्लूइड कहाँ पे एंटर करता है, renal tubule में एंटर करता है। और अब इस फ्लूइड को हम क्या बोलते हैं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट बोलते हैं, क्योंकि अब ये किसके अंदर आ गया है, renal tubule के अंदर आ गया है। अब इस ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट के अंदर चीज़ें क्या-क्या प्रेजेंट होती हैं, तो इस ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट के अंदर हमारे वाटर प्रेजेंट होगा, यूरिया, सोल्ट, ग्लूकोज और बहुत से अदर प्लाज्मा सॉल्यूट्स प्रेजेंट होते हैं। बेसिकली अगर आपको याद हो जो हमारा प्रीवियस चैप्टर है सर्कुलेटरी सिस्टम, तो वहाँ पे हम, आपने ब्लड को पढ़ा होगा। तो ब्लड के दो पार्ट होते हैं हमारे, एक प्लाज्मा पार्ट होता है जिसको हम फ्लूइड पार्ट भी बोलते हैं, और सेकंड होता है हमारा फॉर्म्ड एलिमेंट्स जिसके अंदर सॉलिड पार्ट होता है, जैसे कि ब्लड सेल्स होती है हमारी। तो यहाँ पे क्या होता है, सारा जो प्लाज्मा पार्ट है ना वो सारा फिल्टर हो जाता है, किसके अंदर, renal tubule के अंदर। अब जो थिकर पार्ट होता है ना ब्लड का, वो कहाँ पे रह जाता है, वो Glomerulus के अंदर ही रह जाता है Ultrafiltration के बाद। और इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं टू काइंड्स के यहाँ पे कॉर्पसल्स होंगे, इसके अंदर प्रोटीन्स होंगे और कुछ अदर लार्ज मॉलिक्यूल्स होते हैं जो किसके थ्रू, एफरेंट आर्ट्रियोल के थ्रू आगे कैरी होते हैं। और जो ब्लड है यहाँ पे वो प्रोसीडिंग करता है अवे फ्रॉम द Glomerulus, और ये बहुत ही ज़्यादा क्या होता है यहाँ पे थिक हो जाता है, क्योंकि इसमें से क्या होता है, लिक्विड पार्ट तो सारा बाहर निकल चुका है। तो इस तरह से क्या होता है हमारा फर्स्ट स्टेप होती है। अब बात करते हैं हम सेकंड स्टेप की। तो सेकंड स्टेप होती है हमारी Reabsorption. अब Reabsorption का मतलब क्या होता है कि जो यूजफुल सब्सटेंसेस हैं, जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट के अंदर यूजफुल सब्सटेंस हैं, वो वापस क्या हो जाएंगे, वो रीएब्जॉर्ब हो जाएंगे। तो जैसे क्या होता है, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट एंटर करता है renal tubule में, अभी इसको हम यूरिन नहीं बोलेंगे, अभी ये ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट है सिर्फ। तो ये एक्सट्रीमली क्या होता है, डाइल्यूट सॉल्यूशन होता है। डाइल्यूट का मतलब केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा, जिसके अंदर लार्ज अमाउंट में वाटर क्या होता है, डिसॉल्व होता है। और इसके अंदर क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा यूजेबल मटेरियल्स प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि ग्लूकोज हो गया, कुछ सोल्ट्स होते हैं जैसे कि सोडियम के सोल्ट्स हो गए। तो अब इनको क्या किया जाता है, तो ये फिल्ट्रेट जैसे जैसे ट्यूब्यूल में आगे पास होता है, तो जो ज़्यादातर वाटर होता है ना इसके अंदर, सो ज़्यादातर जो वाटर होता है वो वापस से रीएब्जॉर्ब हो जाता है। और सिर्फ वाटर ही नहीं, इसके साथ साथ में कुछ जो यूजेबल सब्सटेंस होते हैं वो भी वापस रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं। बट जो ये Reabsorption है ना, ये सिर्फ उन कंटेंट का नहीं है जो नॉर्मल कंसंट्रेशन में प्रेजेंट होते हैं ब्लड की, यानी कि वो उसको डिस्टर्ब नहीं करेंगे जो नॉर्मल कंसंट्रेशन होती है ब्लड की। इसी वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, सिलेक्टिव एब्जॉर्प्शन बोलते हैं। यानी कि कुछ सिलेक्टेड चीज़ों का ही वहाँ पे क्या होता है, Reabsorption होता है। अब जैसे कि कुछ सर्टेन सब्सटेंस हो गए हमारे, जैसे कि पोटेशियम हो गया, तो नॉर्मल कोर्स में और एक large number of foreign chemicals होते हैं, जैसे कि ड्रग्स हो गई, जैसे पेनिसिलिन हो गई, तो ये सभी क्या हो जाते हैं, ये पास हो जाते हैं। और क्या बनाते हैं ये, ये बनाते हैं यूरिन को किसके अंदर, डीसीटी के अंदर, Distal Convoluted Tubule के अंदर। और इस पैसेज में क्या इन्वॉल्व होता है, activity of the cells of tubular wall and hence इसी वजह से इसको हम क्या बोलते हैं, Tubular secretion बोलते हैं। यानी कि सिलेक्टिव एब्जॉर्प्शन के बाद जो चीज़ें बच गई हैं अभी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट के अंदर, अब वो सारी कहाँ पे जाके सिक्रीट हो जाती हैं, वो सब डीसीटी के अंदर जाके सिक्रीट हो जाती हैं। और इसी को हम क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं tubular secretion. So I hope आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया है। तो इसी को हम कई बार क्या होता है, कुछ बुक्स के अंदर Tubular secretion को एज अ थर्ड स्टेप वहाँ पे दिया हुआ है, यानी कि यहाँ से लेके सर्टेन सब्सटेंसेस से लेके Tubular secretion तक ये एज अ थर्ड स्टेप भी दी हुई है कुछ बुक्स के अंदर, या अगर आप गूगल पे सर्च करोगे तो वहाँ पे हो सकता है आपको ये थ्री स्टेप्स मिले। तो फर्स्ट स्टेप आपकी क्या हो गई, Ultrafiltration हो गई। सेकंड स्टेप आपकी क्या हो गई, Reabsorption हो गई। और थर्ड स्टेप आपकी क्या हो गई, Tubular secretion हो गई। अब देखिए जब क्या होगा, आपका Reabsorption हो जाएगा और Tubular secretion हो जाएगा। तो ये दोनों प्रोसेस होने के बाद अब जो बचता है वहाँ पे फिल्ट्रेट, तो उस फिल्ट्रेट को अब हम बोलते हैं क्या, यूरिन। सो अब आपको याद रखना है कि यूरिन कब बोलेंगे हम, जब Reabsorption हो जाएगा और अल्ट्रा, अ, Tubular secretion हो जाएगा, तो अब हम उसको बोलते हैं यूरिन। सो I hope आप सभी को अच्छे से क्लियर हो चुका है। नाउ अब देखिए हमारे पास यहाँ पे कुछ स्टेप्स में हमें गिवन है यूरिन फॉर्मेशन। तो फर्स्ट आता है Glomerulus. तो Glomerulus में कौन सी एक्टिविटी होगी, तो यहाँ पे होता है Ultrafiltration. अब Ultrafiltration के बाद Bowman's capsule में जो फिल्ट्रेट जाता है हमारा, उसको बोलते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट। तो आपको याद रखना है कि Glomerulus में क्या होगा, Ultrafiltration होगी, और Bowman's capsule में क्या जाएगा, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट जाएगा। अब नेक्स्ट आता है हमारा पीसीटी, Proximal Convoluted Tubule. तो Proximal Convoluted Tubule में क्या होता है, मोस्ट वाटर यानी कि about two thirds of the water ये रीएब्जॉर्ब हो जाता है, और मोस्ट अमाउंट में जो ग्लूकोज है, सोडियम या क्लोराइड के आयंस है, वो भी क्या हो जाते हैं, वाटर के साथ साथ रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं।
नेक्स्ट आता है Loop of Henle. अब Loop of Henle में क्या होगा, कुछ वाटर अगेन यहाँ पे क्या होगा, रीएब्जॉर्ब होगा और कुछ सोडियम आयंस दोबारा से यहाँ पे क्या हो जाएंगे, वो रीएब्जॉर्ब हो जाएंगे। नेक्स्ट फिफ्थ पार्ट होता है हमारा डीसीटी, Distal Convoluted Tubule. अब इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर जो भी कुछ हमारे, अ, क्लोराइड के आयंस बचे हुए हैं, क्लोराइड और कुछ वाटर, ये वापस से क्या हो जाएंगे हमारे यहाँ पे रीएब्जॉर्ब हो जाएंगे। और जो वॉल्स होंगी अब डीसीटी की, वो क्या करेंगी, वो सिक्रीट कर देंगी पोटेशियम को और कुछ फॉरेन केमिकल्स को, जैसे कि पेनिसिलिन हो गया या कुछ ड्रग्स हो गई, कहाँ पे, उस फिल्ट्रेट के अंदर, और इसी को हम बोलते हैं Tubular secretion. और अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे जो फिल्ट्रेट बचा हमारा, अब उसको हम क्या बोलेंगे, अब उसको बोलेंगे यूरिन। तो इस तरह से क्या होता है, यूरिन का हमारा फॉर्मेशन होता है। सो I hope आप सभी को अच्छे से क्लियर हो गया है किस तरह से यूरिन का फॉर्मेशन होगा। अगेन मैं यहाँ पे रिपीट कर रहा हूँ, सो थ्री स्टेप्स होंगी या आप टू स्टेप्स भी बोल सकते हैं, बेटर है कि आप थ्री स्टेप्स में इसको कवर करें। तो सबसे पहली स्टेप होगी Ultrafiltration, सेकंड स्टेप होगी हमारी Reabsorption जिसके अंदर सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन होता है, और थर्ड होती है हमारी Tubular secretion. Now अब हम बात करते हैं, अब देखिए यूरिन फॉर्म हो चुका है, अब ये यूरिन बॉडी से बाहर एक्सक्रीट कैसे होगा, तो अब हम बात करते हैं यूरिन एक्सक्रीशन की। तो जो फाइनल यूरिन होता है Tubular secretion के बाद, तो अब ये कहाँ पे पास हो जाता है, Collecting Duct में पास हो जाता है, जो कहाँ पे प्रेजेंट होती है, पेल्विस रीजन में प्रेजेंट होती है kidney के। और अब ये यूरिएटर्स के थ्रू कहाँ पे जाएगा, यूरिनरी ब्लेडर में जाएगा बाय यूरिएट्रल पेरिस्टालसिस, यानी कि ये वेव्स होती हैं। जैसा आपने I hope आपको मालूम होगा, जब आपने डाइजेस्टिव सिस्टम को स्टडी किया था तो जो फूड था, फूड बोलस था, वो बकल कैविटी से ईसोफेगस के थ्रू स्टमक में पहुंचता था। तो जो वहाँ पे मूवमेंट होता था ना वॉल्स का, उसको हम पेरिस्टालसिस बोलते थे। उसी तरह से यहाँ पे भी क्या होता है, यूरिएटर्स में मूवमेंट होता है, उसको भी कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन होती है मसल्स की, यूरिएटर्स की, तो इसीलिए इसको हम यूरिएट्रल पेरिस्टालसिस बोलते हैं ड्यू टू ग्रेविटी, because ये डाउन साइड नीचे की तरफ जा रहा है। और फिर क्या होता है, यूरिन एक्सपेल्ड हो जाता है यूरिनरी ब्लेडर से, किसके थ्रू, यूरिथ्रा के थ्रू, अगर in the penis in males, और अगर फीमेल्स की बात है तो ये डायरेक्टली, क्योंकि फीमेल्स में पेनिस प्रेजेंट नहीं होता है। By relaxation of the sphincter muscles, तो जैसा हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था कि स्फिंक्टर होता है एक प्रेजेंट यूरिथ्रा की जो ओपनिंग और क्लोजिंग को गार्ड करता है, तो बेसिकली वो क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म में होता है, लेकिन जब वो पास करता है तो तब वो रिलैक्स हो जाता है और यूरिथ्रा के थ्रू फिर क्या होता है, वो बाहर रिलीज हो जाता है। और ये सभी हमारा किसके कंट्रोल में होता है, ये सभी हमारा नर्वस सिस्टम के कंट्रोल में होता है। और इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम मिक्टुरिशन। सो I hope आप सभी को ये अच्छे से क्लियर हो चुका है। Now next हमारा जो आता है, अब बात करते हैं हम प्रॉपर्टीज़ की, Physical properties की। सो, ये जो सभी हमारी अभी प्रोसेस हुई है यहाँ पे इन यूरिन फॉर्मेशन के अंदर, तो इनको क्या होती है ना, एक हाई ऑक्सीजन की डिमांड होती है। सो kidney को सिक्स टू सेवन टाइम्स ज़्यादा ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होती है बाय दी मसल्स, मसल्स के कंपैरिजन में, क्योंकि यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोसेस फॉर्म हो रहा है। अब बात करते हैं Physical properties की। तो यूरिन की कुछ Physical properties की अगर हम बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं कलर की। तो यूरिन कैसा होता है, क्लियर येलो कलर का होता है। क्योंकि येलो कलर क्यों प्रेजेंट है इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है यूरोक्रोम, और इसका कलर जो है ना वो वेरी कर सकता है, डार्क येलो से लाइट येलो भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है कि हम किस तरह की डाइट ले रहे हैं। नेक्स्ट आता है वॉल्यूम। तो एक दिन में हम कितना यूरिन पास कर सकते हैं, वन से लेके 1.5 लीटर्स तक। पीएच की बात करते हैं तो इसकी पीएच 5 से लेके 8 तक रहती है। यूजुअली थोड़ी सी स्लाइटली एसिडिक पीएच होती है। और अगर कोई प्रोटीन डाइट ज़्यादा लेता है, जैसे कि अगर कोई बॉडी बिल्डर है तो उसको ज़्यादा प्रोटीन की रिक्वायरमेंट होती है उसकी डाइट में, तो उसका जो यूरिन है वो ज़्यादा एसिडिक हो जाएगा। और अगर कोई पर्सन क्या करता है, ज़्यादा वेजिटेबल डाइट लेता है, तो उसका जो पीएच है यूरिन का वो थोड़ा एल्कलाइन हो जाएगा, यानी कि बेसिक हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं ओडर। ओडर का मतलब है कि स्मेल। तो अगर यूरिन जो है ना वो अगर कहीं पे इकट्ठा हो रहा है तो उसमें से बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कैसी स्मेल आती है, अमोनिया की स्मेल आती है, क्योंकि उसके अंदर कुछ बैक्टीरियल एक्टिविटी होगी और इसी वजह से उसकी स्मेल क्या हो जाएगी, वो थोड़ी सी हमारी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। अदरवाइज अगर यूरिन फ्लोइंग है हमारा या फिर फ्रेशली सिक्रीटेड है तो उसकी जो स्मेल है वो थोड़ी सी फेंट होती है, हल्की स्मेल होती है। नेक्स्ट बात करते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी की, तो ये 1.003 से लेके 1.035 तक हो सकती है। तो ये कुछ हमारी Physical properties थी यूरिन से रिलेटेड। नाउ नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ यूरिन। तो जो नॉर्मल ह्यूमन का यूरिन होता है ना, उसके अंदर 95% तो वाटर होगा और 5% ही सॉलिड वेस्ट होता है जो उसके अंदर डिजोल्व होता है। और जो परसेंटेज है सॉलिड वेस्ट की वो स्लाइटली वेरी कर सकती है depending on our food habit, हम किस तरह का खाना ले रहे हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे कुछ कंटेंट की। ऑर्गेनिक कंटेंट जो होता है यूरिन के अंदर, तो ग्राम पर लीटर की बात कर रहे हैं तो कितने ग्राम्स होगा वन लीटर के अंदर। तो ऑर्गेनिक मैटर के अंदर जैसे यूरिया आ गया, कैरेटीन आ गया, यूरिक एसिड आ गया या कुछ और अदर ऑर्गेनिक सब्सटेंस हो सकते हैं। तो यूरिया 2.3 ग्राम होता है पर लीटर में, कैरेटीन 1.5 ग्राम होता है, यूरिक एसिड 0.7 ग्राम्स होता है और जो अदर सब्सटेंसेस होते हैं वो अराउंड 2.6 ग्राम्स हो सकते हैं। अब बात करते हैं इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की, तो जैसे सोडियम क्लोराइड हो गया यानी कि कॉमन सोल्ट हो गया, तो ये 9 ग्राम होगा। पोटेशियम क्लोराइड हो गया हमारा ये 2.5 ग्राम होगा। अमोनिया हो गया हमारा 0.6 ग्राम होगा और कुछ और अदर हमारे इनऑर्गेनिक सब्सटेंस हो सकते हैं जो 2.5 ग्राम के अराउंड होते हैं। तो ये हमारी क्या है, कंपोजिशन है, कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं यूरिन के। नाउ अब बात करते हैं हम जो नॉर्मल कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, तो ये सब हमारे नॉर्मल कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, लेकिन ये कुछ वेरी कर सकते हैं क्योंकि कई बार क्या होता है, हम कुछ हॉर्मोन्स, हमारी बॉडी कुछ हॉर्मोन्स को भी, या अगर हम सपोज करो कोई मेडिकेशन पे है, हमारी कोई मेडिसिन्स चल रही है, तो वो मेडिसिन्स भी यूरिन की फॉर्म में ही, यूरिन के साथ ही बॉडी से बाहर रिलीज होती हैं, सिक्रीट होती हैं या एक्सक्रीट होती हैं। जैसे कि एंटीबायोटिक हो सकती है अगर हमें कोई इन्फेक्शन है बॉडी के अंदर, या एक्सेस में विटामिन्स हो सकते हैं अगर हम ज़्यादा विटामिन से ले रहे हैं, तो ये सब चीज़ें क्या होती हैं, यूरिन के साथ साथ में वहाँ पे एक्सक्रीट कर सकती हैं। अब बात करते हैं कुछ कंडीशंस की, कुछ डिसऑर्डर्स की। तो सपोज करो अगर कोई एबनॉर्मल कॉन्स्टिट्यूएंट है यूरिन में, तो वो कुछ स्पेसिफिक डिसऑर्डर या डिसीज को क्या करता है, वो हाईलाइट करता है। जैसे कि सबसे पहला आता है ब्लड सेल्स। अगर हमारे यूरिन में क्या आ रही है, ब्लड सेल्स पास हो रही हैं, अब वो किस वजह से हो सकती है, हो सकता है हमारे यूरिनरी ट्रैक्ट में कोई इन्फेक्शन हो, या कोई kidney स्टोन हो, या कोई ट्यूमर हो अगर हमारी बॉडी में, तो क्या होता है, ब्लड सेल्स किस में आती है, हमारी यूरिन के थ्रू पास होती है, और इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, हेमेटूरिया बोलते हैं। तो जब कभी भी अगर हमारे यूरिन में क्या हो रही है, ब्लड सेल्स पास हो रही हैं, तो हमें तभी क्या करना चाहिए, किसी डॉक्टर से कंसर्न करना चाहिए, बिकॉज हो सकता है वो आगे जाके कोई सीरियस डिफेक्ट ना कर दे बॉडी के अंदर, और इस कंडीशन को हम बोलते हैं हेमेटूरिया। नेक्स्ट आता है ग्लूकोज। तो अगर हमारे यूरिन में क्या हो रहा है ना, एक एक्सेस अमाउंट में ग्लूकोज क्या हो रहा है, सिक्रीट हो रहा है, रिलीज हो रहा है, तो इसका मतलब है कि हम किससे सफ़र कर रहे हैं, हम डायबिटीज़ मेलाइटस से सफ़र कर रहे हैं। यानी कि हमारी पैनक्रियाज क्या कर रही है, प्रॉपर अमाउंट में इंसुलिन को प्रोड्यूस नहीं कर रही है। इसी वजह से क्या हो रहा है, जो ग्लूकोज है वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट नहीं हो पा रहा है और हमारे ब्लड शुगर लेवल बढ़ रहा है, जिसकी वजह से क्या होता है, ग्लूकोज यूरिन के थ्रू पास होता है बॉडी से, और इस कंडीशन को हम बोलते हैं ग्लाइकोसूरिया। सो, ये हमारी क्या होती हैं, कुछ कंडीशंस होती हैं जब कभी भी क्या होते हैं, कुछ एबनॉर्मल कॉन्स्टिट्यूएंट यूरिन में पास होते हैं। नेक्स्ट हमें यहाँ पे एक और डाटा दिया हुआ है कि जो टेस्ट होता है यूरिन का, तो यूरिन का कैसा टेस्ट होगा। तो अगर हम इस टॉपिक पे बात करते हैं तो बेसिकली हमने भी ऊपर पढ़ा कि जो यूरिन है, यूरिन में सोडियम क्लोराइड प्रेजेंट होता है, सोल्ट प्रेजेंट होता है। तो इसका मतलब है कि जब नॉर्मली हमारा नॉर्मल कंडीशन में हम यूरिनेट करते हैं तो उसका टेस्ट कैसा हो जाता है, सोल्टी टेस्ट होता है उसका, because of the presence of the salt. लेकिन क्या होता है, वो कई बार स्वीटिश टेस्ट का भी हो सकता है। अब वो नॉर्मल कंडीशन में नहीं होगा, उसके लिए कुछ स्पेसिफिक कंडीशन होगी, जैसा भी मैंने आपको बताया कि अगर पेशेंट क्या है हमारा, जो पर्सन है अगर वो डायबिटिक है तो उसके यूरिन में क्या प्रेजेंट होगा, शुगर प्रेजेंट होगा, ग्लूकोज प्रेजेंट होगा, because of the insufficient insulin. और कई बार क्या होता है कि जब वो पर्सन यूरिनेट करता है तो वहाँ पे उस यूरिन, उस यूरिन के आसपास क्या हो जाती हैं, आंट्स आ जाती हैं, क्योंकि उसका यूरिन कैसा है, स्वीटिश है, उसमें ग्लूकोज प्रेजेंट है, तो वो एक फूड की तरह वर्क करता है आंट्स के लिए। नेक्स्ट आता है टेस्टलेस। तो वो टेस्टलेस भी हो सकता है अगर क्या हो रहा है, मच वाटर यूरिनेट हो रहा है, और इस कंडीशन को बोलते हैं डायबिटीज़ इंसिपिडस। ये किस वजह से होता है, अगर इनसफिशिएंट सिक्रीशन हो रहा है एडीएच यानी कि एंटी डायरेटिक हार्मोन का, अगर इनसफिशिएंट सिक्रीशन हो रहा है तो हम क्या करते हैं, हमारी बॉडी क्या करती है, ज़्यादा वाटर को सिक्रीट करती है यूरिन के अंदर, यानी कि वहाँ पे वाटर का Reabsorption नहीं हो पाता है। इसी वजह से क्या होता है, यूरिन बहुत ज़्यादा डाइल्यूट हो जाता है और वो कैसा हो जाता है, वो टेस्टलेस हो जाता है। नेक्स्ट आता है एल्ब्यूमिन। अब ये एल्ब्यूमिन क्या होगा हमारा, तो जब कभी भी क्या होता है ना, हमारा हाई ब्लड प्रेशर होता है या फिर Bowman's capsule की परमिएबिलिटी इंक्रीज हो जाती है, और किसकी वजह से हो सकती है ये, किसी भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, एल्ब्यूमिन बोलते हैं। नेक्स्ट आते हैं बाइल पिगमेंट्स। तो एल्ब्यूमिन ना प्रोटीन्स होते हैं हमारे, तो ये प्रोटीन्स जब यूरिन के थ्रू क्या होते हैं, सिक्रीट होते हैं। नेक्स्ट आते हैं बाइल पिगमेंट्स। तो बाइल पिगमेंट्स जब कभी भी यूरिन में ज़्यादा बाइल पिगमेंट्स आएंगे तो वो किसको इंडिकेट करेंगे, एनीमिया को इंडिकेट कर सकते हैं, या हेपेटाइटिस को, जिसको हम सिंपली जॉन्डिस या पीलिया भी बोलते हैं, और या फिर लीवर कायरोसिस है, यानी कि अगर लीवर में कोई इन्फेक्शन हो रहा है तो उस वजह से क्या हो सकता है, बाइल पिगमेंट्स भी हमारे यूरिन में क्या हो सकते हैं, पास आउट हो सकते हैं। सो आई होप आप सभी को ये पॉइंट्स अच्छे से क्लियर हो गए हैं। सो आज की हम क्लास में यहीं तक कंप्लीट करते हैं और नेक्स्ट क्लास में हम स्टडी करेंगे नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा रेगुलेशन ऑफ यूरिन आउटपुट। तो कितना यूरिन बाहर निकलेगा बॉडी से, वो कैसे रेगुलेट होता है, किन चीज़ों पे डिपेंड करता है। सो आई होप प्यारे बच्चों आप सभी को ये टॉपिक्स अच्छे से क्लियर हो गए हैं। सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लेक्चर को प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और उसको शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ में। सो हम मिलते हैं अगेन नेक्स्ट क्लास के अंदर। So thank you students for watching this lecture.